थोड़ा स्वार्थी बनिए, अपने बारे में सोचिए, सबसे पहले अपनी खुशियों का ख्याल कीजिए। इस तरह की कुछ बातें आप लोग भी आजकल सोशल मीडिया पर खूब सुनते होंगे, मगर कुछ लोग होते हैं जो इन बातों को अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं उतार पाते, क्योंकि ऊपर वाले ने उन्हें दिए की तरह बनाया है जो खुद जलकर दूसरों को रोशनी देने में ही हमेशा खुश होते हैं और अक्सर सब लोगों को अंधेरे के वक्त ही याद आते हैं। तो अगर आप भी ऐसे ही हैं तो खुद पर गर्व कीजिए कि ऊपर वाले ने रोशनी के लिए आपको चुना। नमस्ते दोस्तों, स्वागत करती हूँ berealbesimple की एक नई वीडियो में एक बार फिर से आप सभी का। और ये शूट है सोलह सितंबर का। सुबह सुबह मैं उठी हूँ और सूरज देवता बस अभी निकल ही रहे हैं, इसलिए मैंने सोचा कि ये क्लिप शूट करती हूँ। अभी सुबह के करीब छः बजे हुए हैं और जैसे आप लोग भी नोटिस कर ही रहे होंगे कि आजकल दिन में थोड़ा सा फ़र्क लग गया है, तो सूरज चाचू भी थोड़े से आलसी हो गए हैं और वो छः बजे तक उगते हैं, वरना भरी गर्मी में तो वो पाँच या साढ़े पाँच बजे तक उग जाते थे। तो सुबह सुबह की ये क्लिप मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आई, इसलिए मैंने आप लोगों के लिए इसको शूट किया। आप भी देख सकते हैं कि उगता हुआ सूरज कितना खूबसूरत लग रहा है। और आज एक्चुअली मेरी बेटी का स्कूल था, लेकिन वो स्कूल गई नहीं और उसने कर ली आज की छुट्टी। छुट्टी क्यों की है ये मैं वीडियो में आपको आगे बताती हूँ। अभी सबसे पहले मैं बना रही हूँ नाश्ता। मैं नहा चुकी हूँ, सुबह की बेसिक क्लीनिंग झाड़ू पोछा हो चुका है और यहाँ पे मैं बना रही हूँ मैक्रोनी, क्योंकि वानी ने बोला था कि वो स्कूल में मैक्रोनी ही लेके जाएगी, लेकिन स्कूल वो जा नहीं रही है, लेकिन नाश्ता वही फिक्स है मैक्रोनी का। तो पास्ता मैंने उबलने के लिए रख दिया है, मैक्रोनी पास्ता, उसको एल्बो पास्ता भी बोलते हैं। इधर मैं उसका तड़का बना रही हूँ बिल्कुल देसी स्टाइल वाला। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा सरसों का तेल गरम किया, उसमें चॉपर में चॉप करके मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज डाली है, बिल्कुल बारीक चॉप किया है उनको। साथ ही दो से तीन टमाटर, जिसके साथ मैंने दो हरी मिर्चों को भी चॉप किया है, उसको भी डाल दिया है प्याज के हल्का सा भुनने के बाद। अब इसमें मैंने डाली है हल्दी, नमक, गरम मसाला, थोड़ा सा सौंफ धनिए का पाउडर और थोड़ा सा हींग। अब सारे देसी मसाले मैं डाल रही हूँ इसमें, क्योंकि हम इस मैक्रोनी पास्ता को बिल्कुल देसी स्टाइल में बना रहे हैं। इसमें मैं कोई ओरिगेनो इस्तेमाल नहीं करूँगी, कोई विनेगर इस्तेमाल नहीं करूँगी, बिल्कुल शुद्ध देसी भारतीय टेस्ट इसमें आपको आने वाला है। और यहाँ पे मेरे पास धनिया नहीं था, हरा धनिया, नहीं तो वो भी मैं इसमें डालती। अब ये जो मसाला हमने बनाया, जब अच्छे से ये भुन गया हमारा मसाला, तब मैंने इसमें एक चम्मच टमाटो केचप मिलाया है और साथ ही मैंने मिला दी है ये उबली हुई मैक्रोनी।
और इन मैक्रोनी को मतलब पास्ता को आप बहुत ज़्यादा भी मत उबालिए, बहुत कम भी मत उबालिए, बस ऐसा कि करीब ये नाइन्टी परसेंट तक गल जाएं। उसके बाद बस इसको सिंपल मसाले में मिला दीजिए और बस पाँच मिनट के अंदर अंदर ये आपका मैक्रोनी पास्ता खाने के लिए तैयार हो जाएगा। अब आप लुक पे मत जाइएगा, लुक हो सकता है इसका थोड़ा सिंपल लग रहा हो, जैसे मेरे चैनल का नाम भी है berealbesimple, लेकिन टेस्टी बहुत ज़्यादा बना था। और इसके टेस्टी बनने का अंदाज़ा मैंने इस बात से लगाया कि मेरे बेटे ने फुल प्लेट खाली कर दी थी। वो बहुत ही कम खाता है मैक्रोनी नहीं तो, लेकिन उसने फुल प्लेट जो उसको मैंने दी थी उसने खाली कर दी थी। फ़िलहाल ये प्लेट है मेरी, क्योंकि मुझे लगी हुई है भूख। जैसे मैंने कहा नहा चुकी हूँ, सुबह की बेसिक क्लीनिंग मैं कर चुकी हूँ, तो मुझे लगी हुई है भूख। फ़िलहाल मैं लूँगी मैक्रोनी और चाय अपने लिए। बच्चे थोड़ी देर से खाएंगे क्योंकि जैसे मैंने कहा आज स्कूल की छुट्टी हो गई वानी की तो, और अभी देखिए पौने आठ बजे हुए हैं। राम की भी आज कॉलेज की छुट्टी है, सैटरडे को उसकी ज़्यादातर कॉलेज की छुट्टी ही रहती है। और मैं आज इसलिए खा रही हूँ जल्दी क्योंकि मुझे लगी हुई है भूख। और आज पूजा करने वाले हैं मेरे हस्बैंड, तो वो थोड़ी देर में अभी नहा के पूजा करेंगे, तब तक मैं अपनी पेट पूजा कर लेती हूँ। अब मैं हो गई हूँ तैयार। एक्चुअली आज हमें जाना है बाहर। बाहर कहाँ, मेरी फ्रेंड के यहाँ जाना है मुझे। उनकी बेटी का आज birthday है, उन्होंने इनवाइट किया था और वानी ने इसीलिए आज स्कूल की छुट्टी की है। लेकिन एक और भी कारण है, वो मैं आपको थोड़ा और आगे बताऊंगी वीडियो में। अभी फ़िलहाल मैं तैयार हो गई हूँ और ये वाला सूट मैंने पहन लिया है, आज पहली बार पहना है। मीशो से मैंने मंगाया था, काफ़ी पहले मंगाया था हालांकि, लेकिन बस पहन ही नहीं पाई, कोई मौका ही नहीं पड़ा ऐसा, और आप लोगों को वीडियो में दिखा भी नहीं पाई कभी। तो आज फाइनली देख लीजिए ये सूट मैंने पहना है। ये चूड़ियाँ तो मैंने अपनी शॉपिंग हॉल में आपको दिखाई ही थी। छोटे छोटे से इयररिंग्स पहने हैं और जैसे मैंने कहा कि पूजा हस्बैंड करने वाले हैं तो उन्होंने पूजा भी कर दी है। और यहाँ पे मुझे लगा कि एक हाथ पे नेल पेंट लगा लेना चाहिए, तो मैंने ये रेड कलर की नेल पेंट लगा ली। एक नाखून टूट चुका है कपड़े धोते वक्त मेरा। तो अब बस हम फाइनली तैयार हो गए हैं और करीब करीब ग्यारह बज चुके हैं इस टाइम तक। वानी भी तैयार हो गई है, उसने अपने ये नए सैंडल्स पहने हैं, थोड़े से हाई हील के उसको लेने थे तो मैंने दिला दिए थे उसको। और ये क्लिप्स वगैरह सब वही हैं जो मैंने आपके साथ शॉपिंग हॉल में आ, शेयर किया था। तो वानी भी हो गई है तैयार, अब हम लोग जा रहे हैं। और जैसे मैंने बताया ना आपको कि एक कारण और है वानी की छुट्टी करने का, तो वो कारण ये है कि एक्चुअली पंद्रह और सोलह तारीख में उसका एक ट्रिप जाने वाला था स्कूल का, और उस दिन उसकी ऑब्वियसली पंद्रह में अगर ट्रिप जाता तो सोलह में छुट्टी ही होनी थी, लेकिन ट्रिप गया नहीं, इसलिए उसने बोला कि मुझे सोलह तारीख की छुट्टी ही करनी है। और इत्तेफाक देखिए कि मेरी फ्रेंड की बेटी का birthday भी सोलह तारीख को ही है।
तो बस सब इत्तफाक मिलके उनका एंड ये हुआ कि आखिरकार वानी की स्कूल की छुट्टी हो गई। और अब हम लोग यहाँ पे बैठे हैं, हस्बैंड हमें छोड़ने जा रहे हैं तो उनको बीच में कुछ काम है, वो अभी कुछ काम कर रहे हैं। और यहाँ पे हम दोनों माँ बेटी लगी हुई हैं बातों में। और जब नेल पेंट लगाई हो तो ये वाला पोज तो बनता ही बनता है, जब तक नेल पेंट ना दिखे फ़ोटो में तो फिर फ़ायदा क्या है। तो यहाँ पे हम दोनों माँ बेटी बस इसी तरह से बातें कर रहे हैं। और महीने में एक बार ऐसा होता ही है कि वानी की छुट्टी हो जाती है स्कूल की, चाहे कारण कुछ भी हो। और इसके लिए मैं बहुत ज़्यादा सख्त नियम कानून लागू नहीं करती कि नहीं स्कूल जाना ही जाना है, छुट्टी नहीं करनी है। बच्चे रोज़ ही स्कूल जाते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। अगर महीने में एक बार वो छुट्टी कर लेते हैं, रिलैक्स करके सो जाते हैं, तो कोई बड़ी बात नहीं है। मेरा ऐसा ही मानना है। आप लोग बताइएगा कमेंट में, क्या आप लोग भी यही मानते हो? अब फाइनली हम लोग जा रहे हैं और ये वही इलाका है, एरिया है जहाँ पे मैं पहले रहा करती थी पाँच साल पहले। ये डी डी ए फ्लैट्स पड़ते हैं और यहीं पे हम लोग पहले रहते थे। बहुत ही अच्छा यहाँ का एरिया है, बहुत ही हरियाली आपको यहाँ पे चारों तरफ मिलेगी। और बच्चों का तो यहाँ पे इतना ज़्यादा मन लगता था कि अभी भी अगर मैं उनको बोलूँ कि हम यहाँ शिफ्ट होने वाले हैं तो वो फटाक से यहाँ से शिफ्ट होने के लिए तैयार हो जाएंगे। और मेरा तो कहना ही क्या, मतलब मुझे तो बहुत ज़्यादा मन लगता है। और मैं इस वाली जगह पे करीब बारह साल रही हूँ, मतलब हम लोग बारह साल यहाँ पे रहे हैं। और ये रास्ता हमेशा से मेरा फेवरेट रहा है। जब भी चलते हैं तो दोनों तरफ आपको हरियाली नज़र आएगी, आप देख ही सकते हो। लेकिन फिर भी अभी भी हम जहाँ पे रह रहे हैं वो भी काफ़ी अच्छी जगह है, क्योंकि कहते हैं ना, जहाँ अपना काम होता है आपको वहीं रहना होता है। तो अब बस फाइनली हम लोग पहुंच गए हैं मेरी फ्रेंड के यहाँ। और आज उनकी बेटी का birthday है, वो तेईस साल की हो चुकी है माही। ये है माही जो नीचे बैठी हुई है, जिससे मैं बात कर रही हूँ। और जो सामने बैठी हुई हैं वो हैं संगीता, माही की मौसी। तो यहाँ पे अभी फ़िलहाल हमारी हंसी मजाक चल रही है। मैं उससे पूछ रही हूँ कि birthday प्लान क्या क्या हैं या गिफ्ट जो भी मिलेंगे तो प्लीज़ मेरे साथ भी शेयर करना। बस इसी तरह की कुछ बातें चल रही हैं यहाँ पे। तो अभी माही यहाँ से उठ के गई तो फिर मुझे मिल गया मौका नीचे बैठने का, क्योंकि मुझे नीचे बैठना, नीचे बैठ के खाना खाना, बातें करना बहुत ज़्यादा पसंद है। और यहाँ पे धीरे धीरे जब मैं नीचे बैठ के बातें कर ही रही थी तो अभी आप देख रहे हो वानी ऊपर है, तो धीरे धीरे वो वो भी मेरे पास नीचे ही आ गई, क्योंकि जहाँ मैं बैठती हूँ वानी वहीं आ जाती है मेरे पास। और यहाँ पे आप मेरे एक्शंस देख रहे हो कितने फ़नी हैं। तो यहाँ पे मैं जो माही का भाई है, यानी कि मेरी बेटी, सॉरी मेरी फ्रेंड का बेटा, उसको बता रही हूँ कि मेरे हस्बैंड ने भी दाढ़ी मूछ रखी हुई है, क्योंकि उसने भी दाढ़ी मूछ रखी हुई है। देखिए ये है संजू, सुमित है इसका नाम वैसे तो, लेकिन संजू बोलते हैं। तो इसने भी काफ़ी दाढ़ी मूछ रखी हुई है, तो मैं इसीलिए मजाक कर रही थी कि बेटा तेरे अंकल ने भी ऐसे ही दाढ़ी मूछ रखी हुई है। और यहाँ पे आने के बाद क्योंकि मेरी फ्रेंड के घर पे ड्रेसिंग है, तो मैं एक बार फिर से फिर से अपने सूट का फुल लुक ले रही थी। अच्छा लगा ये सूट बहुत ज़्यादा, मेरी फ्रेंड को भी बहुत पसंद आया, तो फॉर श्योर मैं उनको भी ये गिफ्ट करूँगी, क्योंकि मैं उनके birthday पे उन्हें कोई गिफ्ट नहीं दे पाई थी। और अब हम फाइनली बैठ गए हैं पूजा के लिए, माही के birthday के लिए उनकी मम्मी ने पूजा रखवाई है आज, तो हम लोग बैठ गए हैं। अभी फ़िलहाल होगी पूजा और आप लोग भी आइए पूजा में शामिल हो जाइए।
भुजगेन्द्रहार सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानीं सहितं नमामि।
पूजा बहुत ही अच्छी तरीके से हो गई है और आज की वीडियो की ज़्यादातर शूटिंग वानी ने की है, ज़्यादातर क्लिप्स वानी ने ही बनाई हैं, इसलिए जो भी क्रेडिट है आज पूरा का पूरा वानी को ही जाता है। तो बाहर पूजा वगैरह सब हो गई और पूजा के बाद काफ़ी देर तक मैंने कुछ शूट नहीं किया था, क्योंकि हवन के बाद जो धुआं होता है उससे सभी की आंखें बहुत ज़्यादा जल रही थी। तो अभी थोड़ा रिलैक्स माहौल हुआ है, सबने प्रसाद दे लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे वानी से बातें कर रही हूँ और माही से भी बातें कर रही हूँ और उससे यही बोल रही हूँ कि बता तेरे को आज गिफ्ट में मिला क्या क्या है। फ़िलहाल टाइम हो गया है चाय का, क्योंकि सब लोगों को चाय की पड़ी हुई है, तो चाय वहाँ पे बनने के लिए रख दी है। तब तक मैं ये कुछ क्लिप्स शूट कर रही हूँ, ये वाली क्लिप्स मैंने शूट की हैं। ये माही के ही फ़ोटोज़ हैं अलग अलग एज के, हालांकि उसका एक यूनिक सा फ़ोटो आपको आगे नज़र आएगा, आप लोग जुड़े रहिएगा वीडियो में। तो ये माही के ही फ़ोटो हैं, छोटे से लेके बड़े तक, और ये उसके birthday पे ही शायद उसको गिफ्ट मिला था। तो पता ही नहीं चला कि कब सात आठ साल की माही तेईस साल की हो गई और अब जल्दी ही उसकी शादी के बारे में भी हमें सोचना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं आपको कुछ क्लिप्स दिखाती हूँ, देखिए, क्लिप्स नहीं फ़ोटो। ये जो आंखें बंद करे बैठी है ना, ये माही ही है और ये भी माही है और इसके साथ है मेरा बेटा राम, और ये है माही और संजू जब वो करीब आठ नौ साल के थे। तो पता ही नहीं चला कितनी जल्दी वक्त चला गया और बच्चे जवान हो गए, हम लोग बूढ़े हो गए। और यहाँ पे अब खाने की तैयारी हो रही है। मेरी फ्रेंड ने बनाई है बहुत ही स्पेशल सी आलू टमाटर की सब्ज़ी और पूरियाँ हम बनाने वाले हैं, रायता बनाने वाले हैं। और ये सब्ज़ी इतनी स्पेशल होती है ना कि मतलब पता ही नहीं चलता कि ये मैंने बनाई है या मेरी फ्रेंड ने। साथ में वो रायता बना रही हैं।
शाम को जब हस्बैंड मुझे और वानी को लेने आए थे ना, तो उन्होंने भी खाना खाया था, तो उन्होंने भी यही कहा खाना खा के कि ये खाना या तो मैंने बनाया है या मेरी फ्रेंड बबीता ने। तो हम दोनों के हाथ में इतना सिमिलैरिटी है कि स्वाद का पता नहीं चलता। तो बस अब खाना बन गया और सब लोगों ने खाया खाना खूब अच्छे से पेट भर के। तो अब हो गई है माही केक कटिंग के लिए तैयार। बहुत ही ब्यूटीफुल सी उसने ड्रेस पहनी है ब्लैक कलर की, और ये ड्रेस उस पर बहुत ज़्यादा जच रही है। ड्रेस तो सुंदर है ही, लेकिन माही ने जब इसको पहना तो और भी ज़्यादा सुंदर हो गई। और बच्चों ने गुब्बारों को फोड़ना अभी से शुरू कर दिया था। आगे आप देखिएगा, माही बड़ी परेशान हो गई थी कि अरे भाई इतनी जल्दी गुब्बारे मत फोड़ो, मुझे फ़ोटोग्राफ्स भी क्लिक करा क्लिक कराने हैं गुब्बारों के साथ। तो यहाँ पे केक उसका तैयार है, अब माही काटेगी केक। और अब आप अलग अलग स्टेज पे माही के एक्सप्रेशंस देखिएगा, क्योंकि एक तो उसको केक काटना था, ऊपर से उसको ये भी टेंशन हो रही थी कि सब लोग गुब्बारे ना फोड़ दें, क्योंकि फिर उसको बाद में फ़ोटोग्राफ्स भी खिंचवाने हैं। भले ही वो तेईस साल की हो गई है, लेकिन बचपना उसमें बहुत ज़्यादा है। और यहाँ पे है मेरी फ्रेंड, माँ होने की जिम्मेदारी निभाते हुए सारा अरेंजमेंट उन्होंने ही किया है। पीछे जो डेकोरेशन आप देख रहे हो, टेबल पे जो डेकोरेशन देख रहे हो, पूरी पूरी डेकोरेशन मेरी फ्रेंड ने ही की है अपनी बेटी के birthday के लिए। तो यहाँ पे देखिए माही के अलग अलग एक्सप्रेशंस, तो बहुत ही फ़नी एक्सप्रेशन भी हैं और बहुत ही क्या कहना चाहिए कि क्यूट एक्सप्रेशंस भी हैं। तो अब हो गई है फाइनली केक कटिंग की तैयारी। पहले माही विश करेगी, उसके बाद काटेगी केक। और ये है एक हैक मेरी फ्रेंड का, जैसे ही वो सब उड़ाते हैं ना, वो छोटी छोटी सी जो चमकीली टाइप होती हैं, तो वो केक पे गिरे ना, इसलिए वो जैसे ही केक कटिंग की तैयारी होती है ना, उसके ऊपर ऐसे कोई परात या बड़ा सा बर्तन लगा देती हैं ताकि केक में वो सब ना गिरे। और यहाँ पे आप देख सकते हो माही कितनी परेशान हो गई है कि भाई सब गुब्बारे मत फोड़ो, मुझे फ़ोटो खिंचाने हैं। अभी अगर मैं इसकी क्लिपिंग मतलब इसका साउंड लगाती ना तो आप लोगों को और भी ज़्यादा मज़ा आता। और यहाँ पे देखिए कितनी हंसी मतलब छुटी है सबकी। माही ने केक कट किया और किसी और को खिलाने के बजाय उसने सबसे पहले खुद ही खा लिया। इस बात पे सबकी इतनी हंसी छूटी थी ना कि मैं बता नहीं सकती आपको। उसने कोई इंतज़ार नहीं किया कि उसको कोई केक खिलाएगा या वो किसी को केक खिलाएगी, उसने खुद कट किया और खा लिया और बोल रही थी कि birthday भी तो मेरा ही है।
तो बस उसके बाद फ़ोटो सेशन शुरू हुआ, सबको केक उसने खिलाया, उसके मम्मी पापा मामा मौसी सभी ने फ़ोटो खिंचाए। मैंने भी फ़ोटो खिंचाया था, लेकिन आप लोग देखिएगा कि मेरा फ़ोटो कितना ब्लर आया है। ये देखिए, मतलब ये वीडियो अच्छी आई ही नहीं ये क्लिप, क्योंकि जैसे मैंने कहा वानी भी शूट कर रही थी तो बच्ची है, उसको शायद इतनी नॉलेज है भी नहीं अभी। तो बस अभी केक सेलिब्रेशन चल रहा है, एक दूसरे को केक खिलाया जा रहा है, सबके साथ फ़ोटो खिंचाए जा रहे हैं। और ये है वानी। तो माही इस बात से बड़ी खुश है कि जो जो भी उसके birthday पे आया है, किसी ने गिफ्ट दिया हो या ना दिया हो, लेकिन वो टाइम निकाल के उसके birthday पे आए हैं। इस बात से माही बहुत खुश है। सभी के साथ बहुत खुश होके उसने फ़ोटो भी खिंचाए। ये माही की फ्रेंड है समीक्षा, जो काफ़ी दिनों बाद मिली थी उससे। और मैंने और मेरी फ्रेंड ने भी यहाँ पे फ़ोटो खिंचाए। अब आप लोग एक बात नोटिस कीजिएगा कि हम लोग पिछले करीब पंद्रह साल से फ्रेंड्स हैं, लेकिन हमारे पास हम दोनों की इकट्ठी एक भी फ़ोटो नहीं है आज तक भी। तो इस बार हमने भी मौका नहीं छोड़ा माही के birthday पे, और हम लोगों ने भी फ़ोटो खिंचाए, जो आपको वीडियो में आगे देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे हमारी इंस्टाग्राम क्वीन, क्योंकि माही इंस्टाग्राम पे भी है, तो वो अपनी इंस्टाग्राम आईडी के लिए कुछ फ़ोटोज़ क्लिक करा रही थी, रील्स बना रही थी। और यहाँ पे फिर से उनकी ज़िम्मेदार मम्मी अपना फ़र्ज़ निभाते हुए सबको केक दे रही हैं। फाइनली एक फ़ोटो मैंने भी खिंचा लिया वानी के आ, माही के साथ। और ये देखिए हमारी birthday क्वीन बड़ी हो गई है, बहुत ही सुंदर है, बहुत ही क्यूट है। उसके फ़ोटोग्राफ्स बड़े ही प्यारे आते हैं और स्माइल के तो उसके कहने ही क्या। तो आप लोग देख ही सकते हैं कितनी प्यारी लग रही है माही यहाँ पे। और यहाँ पे हूँ मैं और मेरी फ्रेंड। जैसे मैंने कहा कि हम लोगों की आज तक साथ में कोई फ़ोटो ही नहीं थी, अब जाके हमारी फ़ोटो खींची है साथ में। तो कैसी लगी आप लोगों को मेरी और मेरी फ्रेंड की ये फ़ोटो और ये वीडियो, आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट में बताइए। अब फाइनली हम आ गए हैं घर। करीब सवा आठ बजे मैं घर आई थी और अब आके सबसे पहले मैंने किए कपड़े चेंज, मुंह हाथ धोए हैं और उसके बाद बर्तन साफ़ किए हैं। थोड़े से बर्तन थे क्योंकि बेटा घर पे ही था। टाइम अभी हो गया है पौने नौ और बस किचन वगैरह सब क्लीन है क्योंकि ऐसा कुछ खास बना ही नहीं था आज। और यहाँ पे आप लोग देखिए, मैंने काजल जो आंखों में लगाया था ना, वो हल्का हल्का सा आंखों में रह गया है मुंह हाथ धोने के बाद भी। तो ये बड़ा ही अच्छा लगता है मुझे जब हल्का हल्का सा काजल आंखों में रह जाता है। तो बस इस वीडियो का यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much for watching. मेरी वीडियोस को अपना टाइम देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चलती हूँ, दोबारा मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक अपना ढेर सारा ध्यान रखिएगा आप लोग। Take care and bye bye.